Hello Everyone, Welcome in Programming Brain Channel तो आज हम नए वीडियो के साथ जिसमें हम पढ़ने वाले हैं Overloading with Unary Minus Operator means Unary Minus Operator के साथ हम आज प्रोग्राम बनाने वाले हैं Last वीडियो में हमने Overloading के बारे में पढ़ा कि Overloading क्या होती है और कौन-कौन से Operators हैं जिनको हम Overload कर सकते हैं अगर आप आज पहली वार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अलसो क्लिक दा बैल आइकन ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको Notification मिल जाए और आप तुरंत वीडियो देख सकते हैं Let's start program with Unary Minus Operator तो देखिए आज हम program बनाने वाले हैं Unary Minus Operator के साथ, अगर हम Minus Sign का यूज कर रहे हैं और Unary बोल रहे हैं तो It Means Single Operant के साथ यूज करेंगे CB value को यह variable की value को minus बनाने के लिए हम Unary Minus Operator का यूज करेंगे जैसे कि हमने last वीडियो में definition पढ़ा था और उसमें ये पढ़ा था हमने कि जो भी operator हम overload करते हैं उस operator का meaning change नहीं होना चाहिए It Means अगर हम Unary Minus यूज कर रहे हैं तो यह Unary Minus का मतलब है कि Single Operant के साथ लगा करके हम उसकी value को minus करेंगे अगर हम Binary Operator का यूज करते हैं It Means एक Operant में से दूसरे Operant की value को minus करेंगे तो देखे चलिए बनाते हैं प्रोग्राम इसमें हम as usual हमने header files open किये Class ABC हमने बनाया है यहाँ पे ABC नाम का Class उसके अंदर तीन variables लिये मैंने Int X, Y, Z तो these are the data members of the ABC Class Public के अंदर एक function हमने लिया void get data जिसमें XYZ के लिए हम main function से value pass करेंगे और ABC के through हम XYZ को initialize करते हैंगे और देखे इसका तो definition हमने Class के अंदर ही दे दिया है लेकिन अभी दो function हम और use कर रहे हैं एक void display void क्यों देते हैं जिस function से कोई value return नहीं होती तो उसका return type हम void लेते हैं और जब नीचे function से कोई value pass नहीं होती तब भी हम उसको void ले सकते हैं तो display के अंदर हम XYZ की value को display करेंगे और next हमारा जो function है वो है operator overloading function हमारा और कौनसा हम operator overloading के लिए यूज़ कर रहे है यूणरी minus यह देखे और इसका भी return type हमने क्या दिया है void क्योंकि इस function से कोई value return नहीं हो रही है तो यहां पर हम operator keyword का use कर रहे है और साथ में हम symbol जो symbol हमें use करना है उसको use करते हैं तो चलिए देखते हैं कैसे इनको describe करेंगे तो दिखे पहला हमारे यह display function है इसको हमने यहां पर describe किया है तो class के बाहर कर रहे हैं तो हमें class का reference देना होगा और return type उसको void है तो void दे दिया हमने और display के अंदर xyz की value display करा दी नेक्स्ट है हमारा जो overloading operator है हमारा तो यहां हमने इसको prototype declare कर दिया अब यहां class के बाहर हमें इसको describe करना है तो देखिए इसका return type दे दिया class का reference दे दिया scope resolution के साथ operator keyword as it is use होगा और minus symbol भी as it is use होगा और जैसे function यहां use किया ऐसे ही यहां भी use होगा और इसके अंदर हमने क्या किया क्योंकि unary minus हम use कर रहे हैं it means देखिए in variables की value को minus बनाने के लिए हमने unary minus operator का use किया है तो देखिए x equal to minus x it means जो भी value होगी उसमें minus लगा देगा minus लगा देगा means अगर 10 है suppose x की value तो minus 10 कर देगा इसी तरह से y equal to minus y z equal to minus z तो देखिए यह हम unary minus है यह हमारा क्योंकि single operator के साथ हम use कर रहे हैं अगर यह binary होता तो हमें कम से कम दो अप्रेंट चाहिए होते हैं minus करने के लिए एक में से दूसरे को minus करने के लिए वह हम करेंगे next video में बनाएंगे binary operator के साथ program और यहां पर यह bracket इस function का close हो गया तो चलिए अब हम main function में object बना करके function को हम कैसे call करेंगे तो देखिए int main यह हमने एक object बनाए abc obj1 नाम का menu object बनाया और obj1.get data function को call किया हमने जैसे यह देखिए get data function को call किया और इसमें हमने क्या किया यहां से तीन value हम pass कर रहें 10,20,30 यह तो यहां पर आके क्या करेंगे x में a की value store हो जाएगी y में b की value store हो जाएगी z में c की value यहनके 10,20,30 अब next है हमारा obj1.display तो obj1.display के साथ यह display function को call करेगा और x, y, z तीनों की value display कर देगा यहनके 10,20,30 अब देखिए हम unary minus overloading जो हमारा function है उसको कैसे call करेंगे उसको कैसे active करेंगे तो देखिए object के साथ हमने minus लगा दिया है यहनके minus operator का use कर रहें तो जो operator हम use कर रहें उस operator को हमने obj1 के साथ लगा दिया है अब यहाँ पर यह क्या करता है यह minus overloading जो हमारा function है इसको active करेगा तो active करके यह इसके अंदर क्या काम करेगा x को minus बना देगा y को minus बना देगा z को minus बना देगा तो जब हम यहाँ पर obj1 आएगा obj1 dot display करेंगे तो output क्या देगा minus 10 minus 20 minus 30 क्योंकि अब हम इसके बाद call कर रहे हैं minus लगाने के बाद हम obj1 के साथ जब display को call करेंगे तो minus 10 minus 20 minus 30 display करेगा x y z की value अगर हम suppose यहाँ पर मैं suppose देदू minus 20 तो यहाँ पर इसके बाद हम इसको call करने के बाद obj1 dot display call करेंगे अब क्या value देगा यह minus 10 and plus 20 and minus 30 तो देखे हम इसको लिख भी लेते हैं output को तो यहाँ पर simple हमने pass key values get data के साथ suppose 10 minus 20 30 तो obj.display call करेगा तो simple print कर देगा 10 minus 20 and 30 अलगला line में print करेगा यह मैं आपको यहाँ पर एक ही line में print करके बता रहे हूं लेकिन देखें यहाँ पर हमने slash n दिया है तो यह अलग line में print करेगा यहाँ पर मैं बता देती हूं आपको यह 10 and minus 20 and 30 यह display करेगा और जब हम unary minus function को हम call कर लेंगे तो उसके बाद हम जब इसके साथ display function को call करेंगे सब values के साथ minus operator का यूज करेगा जो भी values होंगी तो देखिए जब हम यहाँ से pass करें 10 minus 20 30 तो अब इसके बाद यहाँ जब हम display function को call करेंगे और भी जब 1 के साथ तो यह क्या output देगा second time में यह देगा हमारा minus 10 and 20 and minus 30 यह देगा और यहाँ भी हम लिख लेते हैं इसको यानि कि same value minus 10 20 and minus 30 तो this will be output of this program तो चलिए अब हम इस program को run करके भी देख लेते हैं computer में यहाँ पे आप get ch भी कर लीजिएगा get ch की क्या output देता है तो देखिए यह हमारा प्रोग्राम जो हमने अभी execute किया उसको हम run भी करके देख लेते हैं देखिए same program है same manage data members लिये और get data के अंदर value से xyz को initialize कर दिया display और overload operator minus हमने इस function को भी declare किया है यहाँ prototype और class close कर दिये और यहाँ main में हमने object बनाया और object के साथ देखिए करके functions कॉल कर तो चली पहले हम run करके देख लेते control f9 पहले हमने योनरी function कॉल करने से पहले तो 10 20 30 पास कर दिया और जब योनरी function जब हमने call कर दिया उसके बाद display में minus 10 minus 20 minus 30 उसने display कर दिया तो चलिए अगर हम suppose यह value change करते हैं यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको execute करते समय भी बताया था कि suppose मैं यहाँ पे minus 10 लगा देती हूँ और minus 30 देती हूँ suppose अब क्या देना चाहिए जब इस यहाँ पे तो इस obj dot display में तो minus 10 20 minus 30 ही देगा लेकिन यहाँ पे जब minus call हो जाएगा यह operator overload function तो उसके बाद जब display call करेंगे तो यह क्या देगा 10 minus 20 30 तो चलिए run करके देख लेते हैं इसको एक बार और control F9 यह देखे पहले तो minus 10 20 minus 30 यह तो original value लेकिन जब minus operator function हमने call कर दिया उसके बाद जो minus थी उनको positive कर दिया और जो positive थी उनको negative कर दिया तो यह था हमारा आज की program का output अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आता है तो मेरे चैनल को subscribe करें like करें share करें and also click the bell icon ताकि video upload होते ही आपको notification मिल जाए और आप तुरंत video देख सकें next video में हम binary operator के साथ overloading का program बनाएंगे